औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आपको याद होगा लास्ट लेसन हम पढ़ रहे थे डेंस कनेक्टिव टिश्यू। इसमें हमने कार्टिलेज और बोन पढ़ा, शाबाश। क्योंकि बोन में हमने बोन का स्ट्रक्चर पढ़ा, इसके टाइप्स पढ़े, compact bone and spongy bone, और थोड़ा इसमें हमने पढ़ा हैवर्सन कैनाल सिस्टम। नेक्स्ट जो इसका है that is fluid connective tissue. Fluid connective tissue चूँकि हमने पढ़ा था कनेक्टिव टिश्यू में मुख्तलिफ कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर पढ़ा था, अच्छा, इसके बाद सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू पढ़ा, इस तरह हमारे पास है Fluid Connective Tissue। अब Fluid Connective Tissue, चूँकि Fluid Connective Tissue में दो चीज़ें आती हैं, दो टिश्यूज आती हैं, एक आता है माइलॉइड और आता है लिम्फॉइड। माइलॉइड टिश्यू और लिम्फॉइड टिश्यू, ये दो आते हैं किसमें? Fluid Connective Tissue में, क्योंकि दोनों फ्लूइड ही हैं। तो ये माइलॉइड जो है it forms blood, lymphoid जो है it forms lymph, it forms lymph, ठीक है ना। माइलॉइड कनेक्टिव टिश्यू और लिम्फॉइड कनेक्टिव टिश्यू, चूँकि माइलॉइड में Blood है और लिम्फॉइड में लिम्फ आता है। तो फर्स्ट Blood, शाबाश, Blood तो सुना भी होगा, Blood तो देखा भी होगा, क्योंकि Blood अगर देखा जाए it is red coloured Fluid Connective Tissue। Colour में इसका कैसा है, it is red coloured एक कनेक्टिव टिश्यू होता है that circulates in the entire body. पूरी बॉडी में हम देखते हैं Blood सर्कुलेट करता है, क्योंकि हमने पहले ही ये पढ़ा है it lacks fibres, इसमें फाइबर्स नहीं होते हैं, इसमें फाइबर्स वगैरह नहीं, अदरवाइज वहाँ इस कनेक्टिव टिश्यू में क्या है, सेल्स, फाइबर्स एंड मैट्रिक्स, इसमें फाइबर्स नहीं होते हैं, बल्कि Blood it consists of a straw coloured aqueous fluid called plasma. इसमें एक स्ट्रा कलर्ड, सूखी घास, सूखी घास का रंग देखो इसी तरह स्ट्रा कलर्ड होता है, ये फ्लूइड पार्ट होता है, it is known as plasma. इसी में Blood सेल्स फ्लोट करती हैं, इसी में सस्पेंडेड रहती हैं Blood सेल्स, या Blood सेल्स इसमें फ्लोट करती रहती हैं, क्योंकि जो प्लाज्मा है it forms extra cellular material for Blood. Plasma क्या बनाता है? एक्स्ट्रा सेल्यूलर मटेरियल, हम कह सकते हैं it forms extra cellular material and it constitutes, constitutes about 55% of total volume of Blood. लगभग जो Blood का वॉल्यूम देखें या Blood जितना हम में है 55% उसमें प्लाज्मा होता है, और बाकी जो भी सेल्स वगैरह हैं उनको हम कहेंगे these are formed elements. क्या कहेंगे?
These are formed elements. तो फॉर्मड एलिमेंट्स होती हैं 45%। फॉर्मड एलिमेंट्स कितनी होती हैं? 45%। तो फॉर्मड एलिमेंट्स ऑफ ब्लड, इनमें फॉर्मड एलिमेंट्स में इसमें इंक्लूड होती हैं एरिथ्रोसाइट्स या हम कह सकते हैं आरबीसीज, इसमें ल्यूकोसाइट्स हैं या हम कह सकते हैं डब्ल्यूबीसीज, और इसमें ब्लड प्लेटलेट्स हैं, ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक है ना। ये तीनों चीज़ें जो हैं, तीनों किस्म की सेल्स जो हैं, they form the formed elements of the blood. शाबाश। एक एडल्ट में, एडल्ट में लगभग होता है, एडल्ट में लगभग 5 लीटर होता है ब्लड, बल्कि ये भी कह सकते हैं 4.5 से 5 लीटर, समझो 5 लीटर ब्लड होता है एक एडल्ट में, ठीक। ये था ब्लड का थोड़ा इंट्रोडक्शन। अब composition of blood, composition of blood, शाबाश। ब्लड की कंपोजिशन डिटेल में पढ़ने से पहले आप थोड़ा इस चार्ट की तरफ देखें। ये ब्लड है, ठीक है ना। ब्लड में कितने हिस्से हैं, मैंने क्या कहा, कितनी चीजें हैं, दो। One is plasma, another is शाबाश formed elements, formed elements of blood, ठीक, फॉर्म्ड एलिमेंट्स ऑफ ब्लड, शाबाश। तो प्लाज्मा, इसमें कोई और टाइप नहीं निकलता है। इसमें हमने बताया फॉर्म्ड एलिमेंट्स में मैंने तीन चीजें बताई, there are erythrocytes या हम कहेंगे आरबीसीज, there are leucocytes या हम कहेंगे WBCs, there are blood platelets, there are blood platelets, ठीक है ना। इतनी कंपोजिशन है किसकी, ब्लड की। हाँ, फिर प्लेटलेट्स में कोई टाइप नहीं है, एरिथ्रोसाइट्स में कोई किस्म नहीं है, अलबत्ता ल्यूकोसाइट्स ये दो किस्म की होती हैं, डब्ल्यूबीसीज दो किस्म की होती हैं, ग्रेन्युलोसाइट्स, ग्रेन्युलोसाइट्स जब हम थोड़ा आगे पढ़ेंगे वहां समझ आएगा what is granulocytes, they contain granules, they are granular. इस तरह दूसरी किस्म है they are ए ग्रेन्युलोसाइट्स, इसमें कोई ग्रेन्युल्स नहीं होते, ठीक। तो ग्रेन्युलोसाइट्स हमारे ब्लड में तीन किस्म की होती हैं। एक को हम कहते हैं इओसिनोफिल्स, इओसिनोफिल्स, दूसरा जो है that is basophils, that is basophils, और तीसरा जो है that is neutrophils, that is neutrophils. यानी ग्रेन्युलोसाइट्स तीन किस्म के हैं, these are eosinophils, these are basophils, these are neutrophils. A granulocytes भी दो किस्म की हैं, एक को हम कहेंगे मोनोसाइट्स, एक को क्या कहेंगे मोनोसाइट्स, दूसरे को कहते हैं ल्यूकोसाइट्स, दूसरे को कहेंगे ल्यूकोसाइट्स। शाबाश। यानी मैंने बताया ब्लड, ये देखिए आप ब्लड, Blood में दो चीज़ें हैं, that is plasma and formed elements. Plasma 55% होता है, फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं 45%। तो फॉर्म्ड एलिमेंट्स में फिर एरिथ्रोसाइट्स या आर बी सीज, ल्यूकोसाइट्स या डब्ल्यू बी सीज, ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक, या हम थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। तो ल्यूकोसाइट्स में दो किस्में हैं, ग्रेन्युलोसाइट्स, ए ग्रेन्युलोसाइट्स। तो ग्रेन्युलोसाइट्स को हम डिवाइड करते हैं, these are of three types, there are eosinophils, there are basophils, these are neutrophils. हाँ, ये हम पढ़ेंगे उस वक्त इनका नाम क्यों दिया गया है, they show affinity towards some acid और बेस और, और नेदर एसिड नॉर बेस। इस तरह मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, ये दोनों हैं कौन से, ए ग्रेन्युलोसाइट्स, these are agranulocytes. शाबाश। अब ब्लड में फर्स्ट पार्ट हमने क्या बताया, that is plasma, that is plasma. ये प्लाज्मा थोड़ा डिटेल में बताएं, क्योंकि blood plasma it is pale blue fluid. अगर इस तरह नजर डालें, it is pale blue, pale blue fluid and forms about how much, 55% of the blood by volume. It is slightly, slightly alkaline. Nature इसका अगर देखें, it is slightly alkaline, थोड़ा सा ये एल्कलाइन है नेचर में, and contains a number of organic and inorganic substances. इसमें ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होंगी, इसमें इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होंगी, और सब की सब प्रेजेंट है इन एक्वस सॉल्यूशन, चाहे ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं इसमें, all are present in aqueous solution. शाबाश, एक्वस सॉल्यूशन बनाए हुए इसमें मौजूद रहती हैं। These blood plasma, this blood plasma contains, अगर देखें किसकी कितनी परसेंटेज है, इसमें सबसे ज़्यादा वाटर होता है, it is 90 to 92%, 90 से 92% सिर्फ इसमें क्या होता है, वाटर होता है। अच्छा, प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन, एल्ब्यूमिन्स, ग्लोबुलिन्स वगैरह वो हम, अ, बाद में पढ़ेंगे। शाबाश, इसमें प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, these are about 7%, कितना, 7% होता है these plasma proteins. अब इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी हैं इसमें, मैंने ये भी बताया कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, these are about 1%, लगभग 1%। इसमें क्लोराइड्स हैं, कार्बोनेट्स हैं, बाइकार्बोनेट्स हैं, सल्फेट्स हैं, फॉस्फेट्स हैं, of what, sodium, potassium, calcium and magnesium. शाबाश, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्या हैं, बाइकार्बोनेट्स, सल्फेट्स, कार्बोनेट्स, क्लोराइड्स, फॉस्फेट्स वगैरह। और हैं इसके अलावा ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी इसमें हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स माने जाते हैं 1 टू 2%, कितना, 1 से 2% इसमें क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। शाबाश, चूंकि ब्लड प्लाज्मा इसमें तीन किस्म के प्रोटीन, जो मैंने अभी बताया था, प्रोटीन हम देखते हैं 3 टाइप्स। एक है सीरम एल्ब्यूमिन्स, एक को क्या कहते हैं एल्ब्यूमिन, यानी सीरम एल्ब्यूमिन्स। दूसरा है सीरम ग्लोबुलिन्स, सीरम ग्लोबुलिन्स और तीसरा है फाइब्रिनोजन। तीसरा क्या है? फाइब्रिनोजन। ये तीन किस्म के इसमें प्रोटीन्स होते हैं, सीरम एल्ब्यूमिन्स, सीरम ग्लोबुलिन्स और फाइब्रिनोजन। ठीक, एल्ब्यूमिन्स इनका काम क्या है? They maintain the osmotic concentration of blood. Albumins का ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन, Blood की ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को बराबर रखते हैं, शाबाश। इस तरह globulins they act as antibodies. ये क्या करते हैं? They act as antibodies, शाबाश, यानी हम कह सकते हैं दे प्रोवाइड इम्यूनिटी। इस तरह fibrinogen it gets converted into fibrin, insoluble fibrin बनाता है। वो ऐसा कंपाउंड है जो Blood क्लॉट बनाता है। What forms the blood clot. ठीक, तो ये था अबाउट दिस प्लाज्मा। अब अगर प्लाज्मा की थोड़ा फंक्शन देखें, what plasma does, first thing it helps in transport of materials from one part of the body to the other. ठीक, उसमें हेल्प करता है। It provides immunity, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा इसमें ये ग्लोबुलिन्स भी होते हैं। इट अच्छा, it prevents heat blood loss, blood loss नहीं होने देते होने देता है क्योंकि प्लेटलेट्स इसमें मौजूद होती हैं। हीट डिसिपेशन, हीट को ये बराबर करता है क्योंकि सर्कुलेट वगैरह करता है ऊपर से नीचे। Retention of fluid in the body, body fluid को मेंटेन करना, शाबाश। Uniform heat distribution all over the body, हमारी पूरी बॉडी में यूनिफॉर्म हीट डिस्ट्रीब्यूशन करता है कौन? It is plasma. अब चूंकि नेक्स्ट पार्ट जो है that is formed elements, formed elements या जिसमें हम सेल्स वगैरह कहें, तो इंशाल्लाह ये हम दूसरे टॉपिक में टच करेंगे, दूसरे लेसन में टच करेंगे। Thank you, अल्लाह हाफिज़, स्टे होम, स्टे सेफ।